हेलो बच्चों, हमें आशा है आज हुए पेपर आपके अच्छे गए होंगे। आए आज का हल प्रश्न पत्र देखें। खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र है सोडियम बाइकार्बोनेट। एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है लोहे में जंग लगना। किसी तत्व के समान परमाणु क्रमांक परंतु विभिन्न परमाणु भार वाले परमाणुओं को कहते हैं समस्थानिक। पहला उत्तर। जिप्सम अयस्क है कैल्शियम का। दूसरा उत्तर। जल में ऑक्सीजन की संयोजकता दो है। तीसरा उत्तर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्रोटॉनों और इलेक्ट्रॉनों की संख्या का कौन सा सेट क्लोराइड आयन में पाया जाता है? क्लोराइड आयन क्लोरीन में परमाणु क्रमांक सत्रह है, तो इसका जब क्लोराइड आयन बनता है एक इलेक्ट्रॉन और ग्रहण कर लेता है, सत्रह प्रोटॉन और अठारह इलेक्ट्रॉन। इसका उत्तर चौथा वाला सही है। प्रोड्यूसर गैस है तीसरा, सी ओ और एन ओ टू। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है? एथिलीन। तीसरा उत्तर। अगला प्रश्न, ब्रास निम्न में किसकी मिश्र धातु है? कॉपर और जिंक का, तांबा और जिंक। तीसरा। अगला प्रश्न, बी वन और बी टू एक चुंबक के मध्य तथा अंत सिरे पर चुंबकत्व को प्रदर्शित करते हैं, यह दोनों बराबर होंगे बी वन व बी टू। दूसरा उत्तर। अगला प्रश्न, यदि गैस तथा द्रव्य में ध्वनि का वेग क्रमशः एक्स वन एक्स टू हो तो द्रव्य में अधिक होता है, तो X two is greater than X one. तीसरा उत्तर सही है इसका। अगला प्रश्न, मानव नेत्र का लेंस निम्नलिखित होता है। यह उत्तल लेंस होता है जो अभिसारी है। पहला उत्तर इसका सही है। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही है? इसमें पहला सही है, पंखे के ब्लेड की गति जो है वृत्तीय गति है। अगला प्रश्न, उष्मीय ऊर्जा का मात्रक है जूल। चौथा उत्तर सही है इसका। अगला प्रश्न, अनवीकरण ऊर्जा स्रोत का उदाहरण है पेट्रोलियम गैस। पहला उत्तर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन ध्वनि परावर्तन का उदाहरण नहीं है? खिलौना टेलीफोन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन ब्राउजर नाम नाम है? नेटस्केप। अगला प्रश्न, प्रकाश की किरणें जब प्रकाशिक केंद्र से होकर गुजरती हैं तो उनमें विचलन नहीं होता। सही है। उत्तल दर्पणों का उपयोग ट्रैफिक अवलोकन वाले दर्पणों में होता है। सही है। ए और बी दोनों सही हैं। अगला प्रश्न, रक्त का लाल रंग किस वर्ण के कारण होता है? हीमोग्लोबिन। चौथा उत्तर इसका सही है। अगला प्रश्न, मलेरिया रोग उत्पन्न होता है प्लाज्मोडियम द्वारा। चौथा उत्तर। अगला प्रश्न, सर्वदाता रुधिर वर्ग है ओ। चौथा उत्तर। अगला प्रश्न, केचुए में उत्सर्जी अंग होता है उत्सर्गिका या नेफ्रिडिया।
अगला प्रश्न, श्रवणेंद्रियां हैं कान। अगला प्रश्न, विटामिन डी की कमी से होता है सूखा रोग। चौथा, मानव की शरीर की सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि है यकृत। पहला उत्तर। निम्नलिखित में से किसमें मुकुलन विधि द्वारा प्रजनन होता है? हाइड्रा। पहला उत्तर। निम्न में कौन सा तंत्रिका कोशिका का भाग नहीं है? रीढ़ रज्जु। नागफनी का पौधा है मरुस्थली। अगला प्रश्न, कौन सा रेशा प्रदान करने वाला पौधा है? जूट। पहला उत्तर। कोशिका का ऊर्जा गृह कहलाता है माइटोकॉन्ड्रिया। चौथा उत्तर। कुनैन की छत की कुनैन की छाल को किस बीमारी के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है? मलेरिया का। तीसरा उत्तर। अगला प्रश्न, ब्रायोफाइलम प्रजनन किसके द्वारा होता है? पत्ती से। निम्न में किस शैवाल का प्रयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? पॉलीसाइफोनिया। दूसरा उत्तर। वो प्रक्रिया जो दुग्ध की स्थित सूक्ष्म कीटाणु को मार देती या निष्क्रिय कर देती है, पाश्चराइजेशन। दूसरा उत्तर। अपुष्पी पादप है, पौधा है फर्न। वैदिक अगला प्रश्न, वैदिक काल में ग्राम के प्रमुख किस नाम से जाने जाते थे? ग्रामणी। अगला प्रश्न, आलमगीर नामक पुरातत्व स्थल निम्नलिखित में किस नदी के किनारे है? हिंडन नदी के किनारे है। पहला उत्तर। दायमाबाद पुरास्थल किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में। तीसरा उत्तर। निम्नलिखित में किस ग्रंथ में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है? अंगुत्तर निकाय में। अगला प्रश्न, चंपा अधोलिखित में किस महाजनपद की राजधानी थी? अंग। चौथा उत्तर। अशोक के पिता का नाम। चौथा उत्तर बिंदुसार। प्रसिद्ध पुस्तिका इंडिका के लेखक मेगस्थनीज। तीसरा उत्तर। अगला प्रश्न, आगरा शहर की स्थापना किसने किया? सिकंदर लोदी ने। पहला उत्तर। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। चौथा उत्तर। अगला प्रश्न, मुर्शिदाबाद से मुंगेर अपनी राजधानी स्थानांतरित करने वाला बंगाल का नवाब मीर कासिम। अगला प्रश्न, असहयोग आंदोलन अधोलिखित किस वर्ष में हुआ? उन्नीस सौ बीस में। अगला प्रश्न, प्रथम गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस में। दूसरा उत्तर। मैनग्रोव वन में कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? सुंदरी के वृक्ष। किस देशांतर रेखा को भारतीय समय मापक से जोड़ा गया? साढ़े बयासी अंश पूर्व। तीसरा उत्तर। गर्म जलधारा है क्यूरोशियो, जापान की है ये। पहला उत्तर। अगला प्रश्न, अधिक उष्णकटिबंधीय चक्रवात निम्न अक्षांशों के बीच आते हैं? पांच अंश से बीस अंश अक्षांश। पहला उत्तर। कार्स्ट स्थलाकृति का संबंध चूने के चट्टानों से है। दूसरा उत्तर। थाल घाट के का संबंध पश्चिमी घाट। दक्षिण पश्चिमी हवाओं का संबंध है मानसून से, पहला उत्तर। अगला प्रश्न, जीवन निर्वाह कृषि का संबंध है मिश्रित कृषि से, दूसरा उत्तर। निम्नलिखित में कौन सा समूह नकदी फसल का प्रतिनिधित्व करता है? कपास, जूट, तंबाकू, दूसरा उत्तर। गलत युग्म को चुनिए, इसमें गलत युग्म है पिग्मी अमेजन बेसिन, डी यानी चौथा उत्तर। अगला प्रश्न, पृथ्वी की भूपर्पटी का निर्माण होता है सियाल, तीसरा उत्तर। निम्नलिखित में कौन सी ठंडी महासागरीय जलधारा है? कनारी की धारा। निम्न में कौन सी ठंडी महासागरीय जलधारा है? क्यूरोशियो, चौथा है उत्तर। उत्तर प्रदेश में कितने जिले हैं? पचहत्तर। एक कितने वर्ष से कम आयु का व्यक्ति जिला पंचायत सदस्य नहीं हो सकता? इक्कीस वर्ष, तीसरा उत्तर। स्वच्छ भारत मिशन किस वर्ष लागू किया गया? दो हज़ार चौदह में, पहला उत्तर। निर्वाचन आयोग की स्थापना पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, पहला उत्तर। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, दूसरा उत्तर। मौलिक अधिकारों का उल्लेख संविधान के किस भाग में है? भाग तीन, तीसरा उत्तर। मौलिक कर्तव्य की संख्या वर्तमान में ग्यारह है, दूसरा उत्तर सही है। अनुच्छेद बावन का संबंध राष्ट्रपति से, प्रथम उत्तर, पहला उत्तर सही है। संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा के अधिकार का वर्णन किया गया है? इक्कीस क। अगला प्रश्न, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में क्या शामिल है जो मूल अधिकार में नहीं है? कुटीर उद्योग का प्रोत्साहन, चौथा उत्तर। निम्न में कौन सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? इटली, चौथा उत्तर। एक गांव की जनसंख्या एक हज़ार पाँच सौ है, इसमें चालीस प्रतिशत पुरुष, तीस प्रतिशत स्त्रियां और शेष बच्चे हैं। बच्चे और स्त्रियों की संख्या में अंतर शून्य, पहला उत्तर। यदि किन्हीं दो संख्याओं का योग एक सौ दस है तो दोनों में बड़ी संख्या की छोटी संख्या से भाग देने पर क्रमशः भागफल और शेषफल चार है तथा पांच, तो इनमें बड़ी संख्या है उन्यासी, तीसरा उत्तर। अंडर रूट यक्स बटा one minus x plus under root one minus x upon x बराबर दो सही एक बटा छः को हल करने पर यक्स का मान प्राप्त होगा चार बटा तेरह, पहला उत्तर। किसी समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर है, तब उसका क्षेत्रफल होगा चार करणी में तीन, दूसरा उत्तर। निम्न में वह छोटी सी छोटी संख्या जिसे आठ हजार एक सौ बानवे से भाग देने पर भागफल पूर्ण घन बन जाए, दो।
पहला उत्तर। यदि किसी संख्या के एक चौथाई का एक तिहाई पंद्रह है तो उस संख्या का तीन बटा दसवां भाग है चौवन। तीसरा उत्तर। यदि दो घाते n ऋण दो घाते n minus one बराबर चार, तब n घाते n का मान सत्ताईस होगा। दूसरा उत्तर। यदि किसी आयत की लंबाई चौड़ाई क्रमशः दस परसेंट तथा बीस परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका क्षेत्रफल कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा? बत्तीस प्रतिशत। यदि दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है और बी कोण बी ओ डी एक सौ तीस अंश, कोण बी सी डी का मान एक सौ पंद्रह अंश। तीसरा उत्तर। यदि x घाते तीन ऋण वन अपान x घाते तीन बराबर तिरसठ बटा आठ तो x minus one upon x का मान तीन बटा दो होगा। यदि किसी आयत का क्षेत्रफल x घाते चार धन x square बटा चार ऋण x cube धन x square ऋण एक इंटू one minus x square और उसकी लंबाई two x square minus x by two minus one हो तो उसकी चौड़ाई होगी one minus x upon two. दूसरा उत्तर। यदि किसी धन का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दस रुपए हो तो वह धन एक हजार रुपया होगा। तीसरा उत्तर। प्रथम दस अभाज्य संख्याओं का माध्य है बारह दशमलव नौ। चौथा उत्तर। यदि x बटा पाँच और y बराबर आठ हो तो x धन पाँच और y धन आठ का मान है पाँच बटा आठ। दूसरा उत्तर। अगला प्रश्न, कार्तीय तल चित्र में बिंदु P और बिंदु Q के बीच की दूरी पांच इकाई। चौथा उत्तर। दो लंब बेलनों के आधार की त्रिज्याएं तीन अनुपात पांच के अनुपात में हैं तथा इनकी ऊंचाइयों का अनुपात दो अनुपात तीन है, तब इनके वक्र पृष्ठों के क्षेत्रफल का अनुपात दो अनुपात पांच होगा। पहला सही है। अगला प्रश्न, दो पासों को एक साथ यादृच्छिक उछालने पर अंकों का योग सात या उससे अधिक आने की प्रायिकता सात बटा बारह। तीसरा उत्तर। अगला प्रश्न, दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, स्पर्श बिंदु P तथा Q पर स्पर्श रेखाएं P T तथा Q T है। यदि कोण P O Q बराबर एक सौ बीस डिग्री तो कोण P T Q का मान होगा साठ डिग्री, साठ डिग्री। तीसरा उत्तर। एक संख्या को तेरह से विभक्त करने पर एक शेष बचता है और यदि इसके भागफल को पाँच से भाग दें तो तीन बचता है। अब यदि इसकी संख्या से पैंसठ से भाग दें तो शेषफल चालीस। तीसरा उत्तर। वर्ग समीकरण ऋण एक्स स्क्वायर ऋण टू एक्स धन तीन बराबर जीरो के मूल हैं ऋण तीन धन एक।